Hey welcome back to our channel Mister Indian traveller. तो आज की इस वीडियो में जानेंगे, आप अगर Ireland जा रहे हैं तो Ireland जाने से पहले आपको एक Passanger locator form fill करना है। Covid nineteen passenger locator form वो कैसे फिल करना है स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में जानेंगे। तो चैनल पे नए तो चैनल को भी SCRIBE कर लें आगे भी इस तरह की वीडियोस को देखने के लिए ट्रैवल से रिलेटेड। तो चलो वीडियो करते हैं शुरू। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, गूगल पे जाके सर्च कर लेना है travel dot E P L F dot G O V dot I, और मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दूंगा। आप जैसे लिंक पे क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ से आप इसको रीड कर सकते हैं, welcome, और यहाँ पे आपको वहाँ पे क्या क्या चाहिए, mobile number that you will be use when you you are in Ireland, तो ये सब कुछ है, आपको ये रीड कर लेना है। Okay, and email address, place of residence, तो ये सब आपको रीड करना है। और ये फॉर्म आपको सेवेंटी टू आवर्स पहले फिल करना है। ओके, और बाकी जो ट्रैवल गाइडलाइंस हैं या ट्रैवल रिक्वायरमेंट्स हैं उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ से आप देख सकते हैं। इस वीडियो में सिर्फ आपको मैं फॉर्म फिल करना बताऊंगा। ओके, तो जैसे आप स्क्रॉल डाउन करेंगे नीचे आपको स्टार्ट का बटन आएगा, यहाँ पे आपको स्टार्ट पे क्लिक करना है। यहाँ पे ऊपर देखेंगे आप विजिटिंग Ireland, अगर यहाँ से लैंग्वेज चेंज करना चाहते हैं लैंग्वेज चेंज कर सकते हैं आप। ओके, सबसे पहले आपको अपना ईमेल एड्रेस डालना है, उसके बाद ईमेल माई कोड में क्लिक करना है। उसके बाद जो आपको मेल में कोड आया था वो कोड आपने यहाँ पे डालना है। उसके बाद आपने कंटिन्यू कर लेना है। आपको ये फॉर्म फोर स्टेप्स में कंप्लीट करना है। अभी हमें फर्स्ट स्टेप पे, फर्स्ट जो है Passanger, यहाँ पे आप देखेंगे पहला are you UK और Irish citizen arriving from from the United Kingdom, तो यहाँ पे मैं नो कर लूँगा। ओके, आप अपने हिसाब से चूज़ करना है। यहाँ पे यहाँ पे आइडेंटिटी डालनी है तो पासपोर्ट, मैं यहाँ पे पासपोर्ट नंबर डाल लूँगा। Okay, and national identity card जो भी है, बट मैं पासपोर्ट डाल रहा हूँ। आप फर्स्ट नेम डालना है यहाँ पे, लास्ट नेम डालना है उसके बाद। ओके, एंड नीचे डेट ऑफ बर्थ डालनी है, ईमेल एड्रेस ऑटोमेटिक यहाँ पे आएगा, एंड your country code, अपने कंट्री कोड सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद मोबाइल नंबर डालना है एंड उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में क्लिक करना है। बट आपके पास अगर आपके साथ बच्चे भी जा रहे हैं तो आपने ऐड चिल्ड्रन पे क्लिक करना है और उनकी डिटेल भी यहाँ पे डाल लेनी है। ओके, नेक्स्ट स्टेप यहाँ पे आप देखेंगे how are you arriving to Ireland, तो यहाँ पे मैं बाई एयर है, by sea and by Northern Ireland, तो यहाँ पे मैं बाई एयर करूँगा। उसके बाद आप देखेंगे अराइविंग बाई एयर, यहाँ पे आप देखेंगे आपको फ्लाइट नंबर डालना है एंड सीट नंबर। अगर आपको सीट नंबर बुक करना नहीं आता है, आपने फ़्लाइट बुक कर ली, अगर सीट नंबर चूज़ करना नहीं आ रहा तो उसका वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाला है, वहाँ पे जाके आप देख सकते हैं। ओके, एंड कैरियर यहाँ से आपने सेलेक्ट कर लेना है। ओके, कौन सी कंपनी है, जैसे कतर एयरवेज या जो भी लुफ्थांसा, जो भी आप यहाँ पे डाल सकते हैं। कंट्री ऑफ डिपार्चर, कौन सी कंट्री से आप डिपार्चर कर रहे हैं, एंड डिपार्चर डेट आपने डाल लेनी है। ओके, नीचे अराइवल एयरपोर्ट एंड उसके बाद अराइवल टाइम, कब आप वहाँ पे आ, आपका लैंड होने वाले हैं। ओके, अराइवल टाइम डालना है आपने। Additional countries visited in last fourteen days, तो अगर यहाँ पे आप किसी कंट्री में विजिट हुए हैं तो आपने वो डालने हैं। ओके, बट ये ऑप्शनल आप उसको छोड़ भी सकते हैं। एंड नीचे date of departure from Ireland if within fourteen days of arrival, तो अगर आप चौदह दिन के अंदर वापस जा रहे हैं तो यहाँ पे डेट मंथ एंड ईयर आपने डालना है। ओके, स्क्रॉल डाउन करने के बाद please state remaining in Ireland, in transit to Northern Ireland, in transit to a connecting flight, तो ये सब हैं, इसमें से आप अपने हिसाब से चूज़ कर सकते हैं। ओवरनाइट के लिए रुक रहे हैं तो मैं यहाँ पे रिमेनिंग इन Ireland कर लूँगा। ओके, उसके बाद नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर लेंगे। स्टेप थ्री आप देखेंगे contact address whilst in Ireland, तो यहाँ पे आपको जहाँ पे आप रुकने वाले हैं वहाँ का आपने एड्रेस लाइन वन एड्रेस डालना है, एड्रेस लाइन टू भी डालना है एंड एड्रेस थ्री ऑप्शनल है। कंट्री सेलेक्ट कर लेनी है एंड कोड डाल के नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक करना है। ओके, नेक्स्ट फोर्थ स्टेप आप यहाँ पे देखेंगे हेल्थ इन्फॉर्मेशन, तो आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है जो भी आपके पास है। ओके, जैसे passenger has a valid proof of vaccination against COVID nineteen, I will select this one. And उसके बाद आपको नीचे मेरे को वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट है, यहाँ पे वैक्सीनेशन नेम डालनी है आपने and date of most recent vaccination, तो वहाँ पे डेट मंथ एंड ईयर यहाँ पे आपने डालना है। And do you have an EU digital COVID certificate, no, तो इस तरह से मैं डालना है, उसका ओके कर लूँगा। वैक्सीनेशन डिटेल डालने के बाद आपने यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे फिर आपके सामने ग्रुप समरी आ रही है। ओके, इसको आपने देख लेना है पूरा। यहाँ पे जैसे नाम आएगा आपका, डेट ऑफ बर्थ आ जाएगा एंड फुली वैक्सीनेटेड, एंड नीचे आप Declaration यहाँ पे देखेंगे। ओके, तो आपने पहले इसको रीड कर लेना है और उसके बाद यहाँ पे आपने Declaration पे इसको चेक करना है एंड उसके बाद कंप्लीट पे क्लिक करना है। ओके, बट सबमिट करने से पहले आपने रीड कर लेना है क्योंकि आप यहाँ पे देखेंगे फाइन वाइन भी देख सकते हैं आप, euro four thousand euro, four thousand five hundred euro, five thousand euro, ये सब आपने रीड कर लेना है पहले। ओके, उसके बाद कंप्लीट पर क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप देखिए थैंक यू एंड यहाँ पे फिर download receipt as a P D F, तो आपने इसको डाउनलोड करना है उसके बाद। ओके, डाउनलोड करने के बाद आपका Passanger locator form रेडी है। ओके, आप देखिए COVID nineteen electronic passenger locator form, आपने इसको वहाँ पे दिखाना है, इसका प्रिंट आउट आपने अपने, अपने साथ कैरी करना है। यहाँ पे क्यू आर कोड भी है, क्यू आर कोड आपका स्कैन होगा। ओके, यहाँ पे आपका नेम, जो जो डिटेल आपने भरी थी वो सारी डिटेल इसमें रहेंगी, तो आपने इसका प्रिंट आउट करके अपने साथ लेके जाना है। यही आपका Passanger locator form है। फिलहाल अभी इस वीडियो में इतना ही है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को भी SCRIBE कर लें आगे भी इस तरह की वीडियोस को देखने के लिए ट्रैवल से related. And thanks for watching, see you in next video.